बड़ी खबर आपको बता दें उधम सिंग नगर में 44 लोग डाल गए दूसरों का वोट जिले में पड़े 44 टेंडर वोट काशिपूर बाजपूर में 21 इकिस तो सितारगंज में दो मामले शामिल चुनाव आयोग की सक्ती के बाद भी पड़े टेंडर वोट आपको बता दें कि चुनाव आयोग की सक्ती के बाद भी कुछ लोग दूसरों का मठ डाल गए वास्तविक मद्दाता जब मद्दान के लिए बूत पर पहुचे तब उन्हें इसका पता चला बाद में उन्होंने टेंडर वोट दिये इस बार जिले में ऐसे 44 टेंडर वोट पड़े हैं इसमें काशिपुर, बाचपुर में 2021 और सितार गंज में दो मामले शामिल हैं इसी के साथ आपको बता दें कि जब कोई व्यक्ती अन्य दस्तावेज दिखाकर दूसरों का मठ डाल देता है तो वास्तविक मत दाता इसकी आपत्ती जताता है पीठासीन अधिकारी उसके कावजात की जाँच करते हैं सही साबित होने पर उसे टेंडर वोट का अधिकार दिया जाता है साथ ही टेंडर मत की एहमियत भी आपको बता दूँ कि मठ गणना के दोरान जब दो प्रत्याशों को बराबर मत मिलते हैं तो दो बार काउंटिंग कराई जाती है इसके बाद भी मत बराबर होते हैं तो टेंडर मत की गिंती होती है हाला कि अभी तक किसी भी चुनाओं में टेंडर मतों की गिंती की नौबत नहीं आ पाई बड़ी खबर आपको बता दे उधम सिंग नगर में 44 लोग डाल गए दूसरों का वोट जिले में पड़े 44 टेंडर वोट काशिपूर बाचपूर में 2021 तो सितार गंज में दो मामले शामिल चुनाओं आयों की सक्ती के बाद भी पड़े उधम टेंडर वोट